हेलो एवरीवन, आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आप लोगों को JSSC JE का मोस्ट एक्सपेक्टेड कटअप के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। और ये इलेक्ट्रिकल ब्रांच का होने वाला है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको यहीं पे मिल जाएगा, ठीक है। एक जगह आपको असेंबल वे में मिल जाएगा सारा कुछ, यहाँ पे जो भी JSSC से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन आएगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो भी मेरे पास जो डेटा आया हुआ था वो डेटा आप लोगों को शो कर चुके हैं, ठीक है। तो जो मेन मेन चीज़ें पहले वहाँ पे देख लीजिए आप लोगों को। देखिए यहाँ पे जो यहाँ पे एग्जाम पैटर्न था इसका, जनरल इंजीनियरिंग से यहाँ पे 80 क्वेश्चन था, जनरल नॉलेज से आपका 40 क्वेश्चन था, ठीक है। इलेक्ट्रिकल, सिविल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग से आपका 120 क्वेश्चन था, जो कि यहाँ टोटल जो आपका 240 क्वेश्चन था और 720 मार्क्स का था, ठीक है। ये आपको लोग का यहाँ पे। उसके बाद देखिए यहाँ पे अभी डिस्कस कर रहे हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल ब्रांच का, तो टोटल यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल ब्रांच से जो वैकेंसी आया था आपका चार डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट से आया वैकेंसी आया था आपका, ठीक है। इलेक्ट्रिकल का आपका सबसे पहले जो वैकेंसी आया था यहाँ पे UDHD, इसका फुल फॉर्म है urban development and housing department, ठीक है, urban development and housing department, ठीक है। दूसरा जो वैकेंसी आपका आया था एनर्जी डिपार्टमेंट से, एनर्जी डिपार्टमेंट से आपका दूसरा वैकेंसी आया हुआ था। तो देखिए जो दोनों डिपार्टमेंट में है कितना कितना वैकेंसी आया था ये पहले देख लीजिए। यहाँ पे जो अर्बन डेवलपमेंट में जो यहाँ पे वैकेंसी आया था टोटल आपका 46 वैकेंसी था, ठीक है। अगर इसको कैटेगरी वाइज अगर यहाँ पे कैटेगराइज करें तो देखिए जनरल का यहाँ पे जो सीट था आपका 19 सीट था। आपका यहाँ पे एससी कैटेगरी का बात करें तो यहाँ पे 5 सीट था, एसटी का आपका यहाँ पे 12 सीट था और BC one का 3 सीट था और BC to का आपका 3 सीट था, ठीक है, 3 टोटल आप। और EWS का बात करें यहाँ पे तो आपका 4 सीट था, टोटल आपका 46 सीट था आपका यहाँ पे ये UDHD में, ठीक है, urban development and housing department में। उसी तरह यहाँ पे एनर्जी डिपार्टमेंट आपका टोटल 4 वैकेंसी था, ठीक है, जिसमें आपका UR से 2 वैकेंसी था और ST से 1 था और SC से 1 था। ये आपका वैकेंसी कैटेगराइजेशन यहाँ पे हो गया, ठीक है। आप लोग को वो जो डेटा है सारा आप लोगों को डेटा हम दिखा चुके हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लेवल ऑफ एग्जाम जो रहा था आप देख सकते हैं 76.5 लोगों ने परसेंट लोगों ने यहाँ पे एग्जाम को मॉडरेट कहा है और 11.8% लोगों ने इजी कहा है, ठीक है। उसके बाद हार्ड जो 11.8% लोगों ने कहा है, ठीक। उसी प्रकार आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्रांच से तो मैक्सिमम जो यहाँ पे कैटेगरी वाले जो स्टूडेंट थे वो 84.3% जो है वो इलेक्ट यहाँ पे सिविल से देख सकते हैं। इलेक्ट्रिकल का आपका ये जो रेड पोर्शन है सबसे यहाँ पे लो कैंडिडेट था यहाँ पे इलेक्ट्रिकल का, क्योंकि जाहिर सी बात है इसमें जो टोटल वैकेंसी था आपका 50 ही था, ठीक है। तो इसमें कैंडिडेट भी थोड़े कम होते हैं।
उसके बाद यहाँ पे और नीचे अगर दूसरे स्लाइड में आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे आप, यहाँ पे जो मार्क्स जो सबसे लोवेस्ट आया था यहाँ पे 82 और हाईएस्ट यहाँ पे आपका 501 मार्क्स था, यहाँ पे हाईएस्ट आया हुआ है, ठीक है। आपको इस वीडियो में ये भी बताने वाले हैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल का कि आपका हार्डेस्ट शिफ्ट और ईजीएस्ट शिफ्ट क्या रहा है, ठीक है, ऑन द बेसिस और रॉ मार्क्स, ठीक है, और कितना लोगों का यहाँ पे कितना मार्क्स आ रहा है उसके बेसिस पे यहाँ पे बताएंगे कि हार्डेस्ट शिफ्ट जो मैक्सिमम स्टूडेंट ने यहाँ पे जो कैंडिडेट लोगों ने जो है मैक्सिमम जो है वो कितने लोगों ने यहाँ पे हार्ड अटैम्प्ट वाले शिफ्ट में पढ़ा है और कितना यहाँ पे ईजीएस्ट में पढ़ा है, ठीक है, सब कुछ इस वीडियो में यहाँ पे बताने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए आगे दूसरे स्लाइड में अब देखिए यहाँ पे बात कर रहे हैं शिफ्ट वाइज कटअप मार्क्स यहाँ पे बात कर रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ यहाँ पे रॉ मार्क्स के बेसिस पे, ठीक है, और ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। ये सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जनरल कैटेगरी से। यहाँ पे आपका जो एग्जाम है ये टोटल चार दिन चला था, सोलह सितंबर को, नाइनटीन सितंबर, ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर सितंबर को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो जितना भी सारा मेरे पास जो डेटा आया हुआ है, ठीक है, बहुत ही यहाँ पे मैक्सिमम डेटा मेरे पास नहीं आया था इलेक्ट्रिकल ब्रांच से, तो जितना भी मेरे पास मतलब मेरे से जितना पॉसिबल हो पाया टेलीग्राम से और ऑन द कमेंट सेक्शन से, उसके बाद फिर आपका जो यहाँ पे जो आप लोग गूगल फॉर्म दिए थे उससे बहुत मतलब डेटा मतलब बहुत ज़्यादा नहीं आया था, लेकिन ठीक है जितना आया था उसके बेसिस पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जनरल कैटेगरी का यहाँ पे जो रॉ मार्क्स आ रहा था, ठीक है, सिक्सटीन सितंबर को, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री नाइन्टी आ रहा था। उसके बाद यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का बात करें तो थ्री फोर्टी आ रहा था। उसके बाद बी सी वन का यहाँ पे आप देखेंगे तो थ्री एटी एट मार्क्स आ रहा था। बी सी टू का आपका यहाँ पे थ्री एटी सिक्स मार्क्स आ रहा था और एस सी का आपका थ्री ट्वेंटी और एस टी का आपका टू एटी फाइव मार्क्स ये आ रहा था एवरेज मार्क्स, ठीक है। ये आप देख सकते हैं ये रहा आपका शिफ्ट वाइज यहाँ पे रहा है, ठीक है। ये सोलह सितंबर का यहाँ पे कैटेगरी वाइज हो गया, इतना यहाँ पे रॉ मार्क्स ये आ रहा था। उसके बाद नाइनटीन सितंबर का बात करें तो यूआर कैटेगरी का यहाँ पे जो मार्क्स आ रहा था एवरेज मार्क्स वो थ्री नाइन्टी आ रहा था, ठीक है। ई डब्ल्यू एस का यहाँ पे बात करें तो थ्री सिक्सटी फाइव आ रहा था। बी सी वन का यहाँ पे थ्री एटी आ रहा था। उसी तरह बी सी टू का यहाँ पे थ्री फिफ्टी और सॉरी ये थ्री फिफ्टी नहीं ये थ्री एटी है, ठीक है। उसके बाद एस सी का आपका यहाँ पे थ्री हंड्रेड टेन आ रहा था और एस टी का आपका थ्री हंड्रेड आ रहा था। उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी थ्री सितंबर का आप देखेंगे तो यहाँ पे थ्री नाइन्टी टू एवरेज आ रहा था, ठीक है। और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का यहाँ पे थ्री नाइन्टी आ रहा था। बी सी वन का आपका थ्री एटी एट आ रहा था। बी सी टू का आपका यहाँ पे थ्री एटी मार्क्स इसमें आ रहा था एवरेज मार्क्स, और एस सी का आप बात करें यहाँ पे थ्री फिफ्टी आ रहा था, ठीक है। एस टी का आपका टू सेवेंटी आ रहा था। ट्वेंटी फोर सितंबर का यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी का जो एवरेज मार्क्स आ रहा था वो थ्री एटी आ रहा था, ठीक है। ई डब्ल्यू एस का आपका थ्री फिफ्टी, उसके बाद बी सी वन का आपका थ्री फिफ्टी आ रहा था, ठीक है। बी सी टू का आपका यहाँ पे थ्री एटी टू और एस सी का आपका थ्री हंड्रेड आ रहा था, ये थ्री हंड्रेड एटी टू है, ठीक है, यहाँ पे ये।
थ्री एटी टू है ये। उसके बाद एससी का आपका यहाँ पे थ्री हंड्रेड आ रहा था और एसटी का आपका थ्री हंड्रेड ट्वेंटी आ रहा था। ये शिफ्ट वाइज एवरेज मार्क्स है यहाँ पे, ठीक है, रॉ मार्क्स के बेसिस पे ये, ठीक है। उसके बाद आप लोग को इसके बाद वाला जो वीडियो आप लोग को फीमेल का अलग से दे देंगे, ठीक है, और पीएच कैटेगरी का अलग से दे देंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, और आप लोग को जो भी क्वायरी होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर वहाँ पे पूछ सकते हैं, रिप्लाई हम लगभग सबको दे देते हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पे आप नोटिस करेंगे तो देखेंगे एक चीज़ कि आपका जो हाईएस्ट जो मार्क्स आ रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये 23 सितंबर वाले को आ रहा है, ठीक है, देख सकते हैं आप यहाँ पे सबका जो यहाँ पे एवरेज मार्क्स है वो 23 सितंबर को यहाँ पे सबसे ज़्यादा आ रहा है। देखिए इसमें जो आपका 392 सबका आ रहा है, इसमें 390 आप कैटेगरी भी देख सकते हैं यहाँ पे, ई डब्ल्यू एस का यहाँ पे 390, इसका 340, इसका 365 है। आप लोवेस्ट देखिए किसमें आ रहा है आपका यहाँ पे 16 सितंबर को यहाँ पे एक यहाँ पे जो जनरल वाले में इसमें थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है, बाकी बात और यहाँ पे देख सकते हैं तो ये वाला जो 24 सितंबर वाला इसमें देखिए सबका, इसमें थोड़ा सा नंबर इसमें सबका कम आ रहा है, ठीक है, किस, एक किसी किसी का छोड़ छोड़ के। तो यहाँ पे देखिए जो सबसे हाईएस्ट यहाँ पे मार्क्स जो आ रहा है वो 23 सितंबर को आ रहा है, यानी कि यहाँ पे जो 23 सितंबर वाला शिफ्ट है, ठीक है, ये हार्ड ईजीएस्ट शिफ्ट रहा आपका, ठीक है, और ये आपका 24 वाला हार्डेस्ट शिफ्ट रहा है, हार्डेस्ट शिफ्ट कॉम्पिटिटिवली बोल रहे हैं ये, ये सब में, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे 23 वाला जो शिफ्ट था सबसे ईजीएस्ट शिफ्ट था, ठीक है, 23 सितंबर वाला, सॉरी इसमें कर देते हैं ये हम हार्डेस्ट में लिखते रहे, ठीक है। यहाँ पे ये 23 सितंबर जो है ये सबसे हार्डेस्ट शिफ्ट रहा है, ईजीएस्ट शिफ्ट, ठीक है। 24 वाला आपका हार्डेस्ट शिफ्ट रहा है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो है 23 सितंबर को सबसे ज़्यादा मार्क्स इसी में आ रहा है, सबसे कम आपका 24 को आ रहा है, तो ये हार्डेस्ट और ईजीएस्ट भी हो गया। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, और मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। और आप लोग को इसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो में एक फीमेल कैटेगरी का अलग से आप लोग को वीडियो देंगे और पीएच कैटेगरी का, ठीक है, उसमें सारा आप लोग को डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप लोगों को कोई भी क्वारी होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है, हम आप लोगों को with in fifteen to sixteen minute में आप लोग को वहाँ पे आंसर दे देंगे आप लोग सबका, ठीक है। कोई भी डाउट होगा आप लोगों को, कोई भी क्वारी होगा आप पूछ सकते हैं बिंदास। चलिए मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में।